हेलो Dosto Aaj Ki Is Video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसे टूटी फूटी दीवार या फिर पपड़ी निकल चुकी दीवार है उसे कैसे रिपेयर करते हैं और रिपेयरिंग के बाद जब प्राइमर तक की पूरी प्रोसेस दिखाई है तो कुछ इस तरह का हमें फाइनल लुक मिल सकता है। तो वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखना, आपको पूरी माहिती मिलेगी। सबसे पहले दोस्तों हमें जितनी भी पपड़ी और लूज़ पार्टिकल है उसे निकालना पड़ता है। निकालने के लिए आप पुट्टी ब्लेड या फिर वायर ब्रश जो आता है उन दोनों का यूज़ करके अच्छे से जितनी भी पपड़ी निकले उतना निकालना है। तो सबसे पहले हम पूरी पपड़ी निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारे नीचे की जो वॉल है वहाँ पर हमने ऑलमोस्ट पूरी पपड़ी निकाल दी है। उसके बाद कहीं सीलिंग में भी थोड़े बहुत दाने वगैरह जैसा दिख रहा था हमें, पपड़ी बनी है, तो उसकी वजह से हमने सीलिंग में भी अच्छे से एक बार पूरा निकाल के झाड़ू लगा लिया है। और दोस्तों ये कंप्लीट होने के बाद आपको पूरी जगह पर अच्छे से झाड़ू लगा देना है ताकि जो डस्ट उड़ी है उसकी वजह से हम आगे पुट्टी या फिर प्राइमर करेंगे तो वहाँ पे बबल्स या फिर फिर से पपड़ी बनने का कोई चांस ना रहे। इसलिए सबसे पहले हमें झाड़ू से अच्छे से साफ़ कर लेना है सब। उसके बाद दोस्तों घर में घिसाई करने के बाद कहीं पे खिल्ली वो सब था वो सब निकाल देना है। अभी हमने निकाल दिया है तो उसके जो गड्ढे होते हैं वो सब पड़ चुके हैं, तो उसे फिलअप करने के लिए हम POP use करने वाले हैं। पुट्टी से करेंगे तो दोस्तों वो जल्दी सूखता नहीं और फिनिशिंग नहीं देता है बड़े गड्ढे में, छोटे गड्ढे में आ जाता है पुट्टी से। उसकी वजह से अभी हमने यहाँ पर देख सकते हो कि POP use किया है। ये आप हमारे जो लोकल ब्रांड है नेचुरल उसकी POP है। और ये दोस्तों आप देख सकते हो ये बाजू में कितना बड़ा गड्ढा था, उसके अंदर हमें फिलअप करना है। और ऐसे जो बड़ी बड़ी खिल्लियाँ लगाई थी स्टैंड लगाने के लिए वो सब निकाली है, तो उसके वजह से वहाँ पे थोड़े बड़े गड्ढे हुए, वो पुट्टी से फिलअप ना हो वैसे, तो उसे फिलअप करने के लिए हम अभी जो POP है वो यूज़ कर रहे हैं। और दोस्तों ये आप मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप उतनी बनाना कि आप 5-10 मिनट में यूज़ कर लो, क्योंकि 5-10 मिनट के बाद ये पूरी हार्ड हो जाती है तो आपके पुट्टी वेस्ट हो सकती है अगर आपने ज़्यादा बना ली है। सॉरी दोस्तों, पुट्टी नहीं, POP waste हो सकती है आपने ज़्यादा बना ली है तो। उसके बाद इसे एकदम स्मूथ आपको वॉल के लेवल में ला के सूखने देना है। जैसे कि अभी हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से थोड़ा बड़ा गड्ढा होता है तो आपको लाने में थोड़ी परेशानी हो सकती है, तो थोड़ा ट्राई कीजिए अपने आप हाथ से भी ऐसे कर सकते हो। दोस्तों ये गड्ढा हमने कंप्लीट करने के बाद ऊपर दो गड्ढे और थे, जैसे कि हमने आपको बताया स्टैंड लगाया था, तो उसके आप देख सकते हो खिल्ली की वजह से ये सब गड्ढे हो चुके थे, तो इसे भी हमने POP से भर दिया अच्छे से। एक और गड्ढा है ऊपर, इसे भी हम POP से भर देंगे। वैसे ही आपके घर में है तो वहाँ पे भी आप ऐसे POP से पहले फिलअप करके वॉल के लेवल में ला दीजिए। और उसके बाद हमने पुट्टी करना स्टार्ट कर दिया है। पुट्टी हमने वहाँ पर कर रहे हैं जहाँ पर आपने थोड़ी देर पहले देखा है कि जब हमने घिसाई की थी तो वहाँ पे ऐसे ऐसे प्लास्टर दिख रहा है, तो दीवार को मैच करने के लिए हम वहाँ पे अच्छे से एक कोट जो पहले पुट्टी है वो कर देंगे अच्छे से और उसके बाद उसे सूखने देंगे। सूखने के बाद हमें लगेगा कि कहीं और पर हमें फिर से दूसरा कोट लगाना है तो वो भी लगाएंगे। तो सबसे पहले अभी हम ये पूरी जगह पर एक कोट पुट्टी कर लेते हैं। दोस्तों वॉल में कंप्लीट हो चुकी है हमारी, यहाँ तक हमने पुट्टी कर ली थी, बाकी आगे करें तब तक मैं आपको दिखा देता हूँ। सीलिंग में जो वहाँ पे हमने सैंडिंग करके घिसा था वो सब भी अच्छे से हमें उसे कवर करना है और वहाँ पे भी एक कोट हमें पुट्टी लगा देनी है। उसके बाद दोस्तों आप दीवार में देख सकते हो क्रैक आ चुके हैं। तो क्रैक को फिलअप करने के लिए उतने बड़े क्रैक नहीं थे तो हमने जो पुट्टी ब्लेड है उसकी मदद से उसे अच्छे से थोड़ा बड़ा कर लिया है ताकि हमारी जो पुट्टी है वो क्रैक के अंदर जा सके। और उसके बाद हमने पुट्टी की मदद से ही उसे फिलअप करा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे, और मैं इस तरफ से ये सीधा क्रैक है वो भी दिखा देता हूँ। उसको आपको अच्छे से पहले थोड़ा खुरच कर निकाल देना है ताकि वो जो अंदर पुट्टी का मटेरियल है वो जा सके और फिर से क्रैक जो हमें दिखे नहीं, वैसा करना है। तो इस तरह से हमने ये जो जितने भी क्रैक्स है और गड्ढे हैं वो सब हमने फिलअप कर दिए। जहाँ तक ये हमारा कारीगर काम कर रहा था वहाँ तक हमने बाकी जगह पर भी इसे अच्छे से पुट्टी वर्क करवाना स्टार्ट कर दिया था, गड्ढे वगैरह वो सब। तो आप देख सकते हो आपको अलग अलग जगह पे वैसे टचिंग दिख रहा होगा। जैसे ही टचिंग कंप्लीट हो जाए तो वो पुट्टी को सूखने देना है और सूख जाए उसके बाद उसे 150 नंबर के सैंड पेपर से अच्छे से सैंड कर लेना है। दोस्तों उसके बाद हमें सैंडिंग करना होता है। सैंडिंग की वीडियो दोस्तों मैं नहीं ले पाया क्योंकि मैं उस टाइम पे थोड़ा बिजी था और वहाँ और जगह पे काम करवा रहा था, इसकी वजह से। जैसे ही हमने सैंडिंग वर्क कंप्लीट कर लो तो उसके बाद एक बार झाड़ू से सफाई कर लेनी है। सफाई कर लो उसके बाद हमें प्राइमर करना होता है। प्राइमर आप जैसा बजट है उस हिसाब से करवा सकते हो, या फिर आप जो कलर है जो भी आपने चूज़ किया है कलर उसको पतला करके, यानी कि 1 लीटर के अंदर 500 ml तक पानी डालकर उसे अच्छे से थोड़ा पतला कर लो और फिर हमारी जो पुट्टी की है वहाँ पे एक बार अच्छे से अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। हमने मॉर्निंग ग्लोरी कलर लिया था तो हमने उसी को ही पतला करके इसके ऊपर लगा रहा हूँ। अगर आप प्राइमर लगाना चाहते हो तो अच्छा है, नहीं लगाना चाहते हो तो आप कलर भी लगवा सकते हो। दोस्तों आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर लेना। और वीडियो देखनी है तो चैनल पेज भी विजिट कर लेना। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो जहाँ पर भी पुट्टी वर्क नहीं किया था वहाँ पर भी हमने स्टार्ट कर दिया है फर्स्ट कोट लगाना। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो इसी तरह से हमें पूरी जगह पर करना है। हम पहले ब्रश की मदद से करें और उसके बाद सेकंड कोट में हम ब्रश और रोलर का दोनों का यूज़ करने वाले हैं।
painting वर्क पूरा कंप्लीट कैसे करना है तो उसके लिए मैं आपको एक आई बटन में वीडियो दे दूँगा, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जो कोने हैं एजेस है उसे कैसे कट करना है, किस तरह से हमें ब्रश चलाना है, रोलर चलाना है, वो सब आपको वहाँ पे मैंने डिटेल में दिया है। तो वहाँ पे जाके आप वो वीडियो पूरा वीडियो देखना, आपको पूरी माहिती मिलेगी किस तरह से वर्क करना है वो सब। तो यहाँ पे दोस्तों हमने ऑलमोस्ट ये पूरा पार्ट है हमने कंप्लीट कर लिया है और प्राइमर भी हमारा पूरे जो रूम है उसके अंदर कंप्लीट हो चुका है। तो ये कंप्लीट जैसे होता है मैं आपको पूरा वॉल के एक बार दिखा देता हूँ किस तरह से हुआ है। दोस्तों ये वीडियो में आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो प्लीज़ हमें कमेंट करना, मैं आपको पूरी कोशिश करूँगा दिखाने की। आप देख सकते हैं हमने ये पूरी वॉल कंप्लीट कर ली है और उसके बाद मैं आपको पूरा रूम एक बार दिखा देता हूँ अच्छे से। तो हमारा वो पूरा का पूरा रूम है उस पर हमने फर्स्ट कोट कलर का कर दिया और इतने अच्छे से किया है। ये सूखने के बाद आप इसके ऊपर जो भी कलर करवाना चाहते हो वो कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज की पूरी वीडियो में डिटेलिंग, आपको I hope पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना।